नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपकी कुंडली में नीच भंग योग किस प्रकार से बनता है। दोस्तों, हमारी कुंडली में कई बार देखने में बहुत शुभ योग पड़े होते हैं, किंतु हम उन शुभ योगों का फल प्राप्त नहीं कर पाते। ऐसा ही कई बार कुंडली में बहुत खराब योग बन जाते हैं और हम घबरा जाते हैं कि अब क्या होगा, हम कैसे यह समय निकालेंगे, किंतु अधूरी जानकारी के कारण हम बेवजह ही परेशान होते रहते हैं। कुंडली में बने हुए खराब योग कई बार भंग भी हो जाते हैं, यानी कि देखने में कुंडली बहुत ही खराब नीच अवस्था में पड़ी होती दिखाई देती है, किंतु नीच भंग योग के कारण हमारा बचाव हो जाता है। नीच भंग योग बनने की बहुत सारी स्थितियां होती हैं जिनके बारे में हम एक एक करके आज बात करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में अंत तक बने रहें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। दोस्तों, जब कोई ग्रह किसी राशि में नीच माना जाता है परंतु उसी राशि के स्वामी की दृष्टि प्राप्त कर लेता है तो नीच भंग योग बन जाता है। इसका हम एक उदाहरण के जरिए समझते हैं। तो दोस्तों, मान लीजिए किसी जातक का सूर्य चौथे भाव में सातवीं राशि में है। अब सूर्य तुला में नीच माना जाता है, परंतु इसी समय शुक्र 10वें घर में बैठे हैं जो सातवीं दृष्टि सूर्य पर डालते हैं, तो यहाँ पर सूर्य की नीचता भंग हो जाएगी, यानी कि अब सूर्य अशुभ प्रभाव नहीं देंगे। ऐसे में एक और उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए किसी जातक का चंद्रमा पांचवें घर में आठवीं राशि में बैठा है, वृश्चिक राशि में चंद्रमा नीच के माने जाते हैं। अब मंगल को चौथी, सातवीं और आठवीं दृष्टि प्राप्त है। इस समय अगर चंद्रमा 10वें, 11वें या फिर दूसरे घर में होंगे तो वह अपनी सातवीं, आठवीं और चौथी दृष्टि से चंद्रमा को देखेंगे। ऐसे में चंद्रमा अशुभ प्रभाव नहीं देंगे। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप भी अपनी कुंडली का यदि संपूर्ण विश्लेषण करवाना चाहते हैं और जानना चाहते हैं अपनी कुंडली में किस प्रकार के योग बन रहे हैं, तो आप हमें हमारे नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपको हमारे नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। जय श्री राम दोस्तों।